Hello friends, O2IAS Academy के यूट्यूब चैनल पर Haryana GK की सीरीज में मैं लोकेश डाक आपका स्वागत करता हूं। हमने जो सीरीज शुरू कर रखी है उसमें आर्ट एंड कल्चर का ये लास्ट लेक्चर है। आर्ट एंड कल्चर के इस लेक्चर में हम समझेंगे बेसिकली Haryana में या अगर वाद्य यंत्रों की बात करें तो कौन से कौन से इक्विपमेंट हैं जो म्यूजिक के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ किए जाते हैं। साथ ही हम Haryana के कॉस्ट्यूम्स के बारे में भी बात करेंगे कि Haryana की जो पारंपरिक वेशभूषा थी वो कैसी थी और बेसिकली उसके अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। उन सब चीज़ों को हम इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं। तो आई होप आप इस लेक्चर्स की सीरीज में अच्छे से बने हुए हैं। तो इस लेक्चर से जुड़ी हुई जो पीडीएफ है वो आपको Telegram चैनल और हमारी ऐप पर अवेलेबल हो जाएगी, तो आप चाहें तो उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने O2 IAS Academy का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप डाउनलोड करें। कोरोना के इस समय में यदि आप अपनी घर बैठे तैयारी करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत यूजफुल हो सकता है। Haryana Civil Services के लिए हमारी O2 IAS Academy की एक टेस्ट सीरीज़ है। अगर आप अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से मेजर करना चाहते हैं, बेसिकली आप किस लेवल तक अच्छे से कवर कर चुके हैं, उन चीज़ों के लिए आप अच्छे से Haryana Civil Services के prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई गई टेस्ट सीरीज़ को आप परचेज कर सकते हैं, जिससे आपको ये अंदाज आ जाएगा बेसिकली कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। तो आज इस सेशन में हम दो मेन बातें करेंगे, आर्ट, म्यूजिक आर्ट और Costumes of Haryana. तो म्यूजिक आर्ट की अगर बात करी जाए तो Haryana में Musical instruments, सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है वो है बांसुरी। तो ये वाणी जो सॉरी यह जो वीणा या मुरली जैसे अन्य लोकप्रिय नामों से भी जाना जाता है, ठीक है। और साथ ही यह वायु उपकरणों में से एक है। बांस की एक छड़ी होती है जिसको खोखले, मतलब वो अंदर से खोखली होती है, उसके बाद उसके अंदर सात गोल छेद होते हैं। और इस उपकरण की कई अन्य किस्में भी हैं। कुछ सीधे चेहरे पर मतलब सामने से पकड़ी जाती है और कई भगवान कृष्ण की तरह तिरछे तरफ से भी देखी जाती है। तो बांसुरी जो है वो एक Musical instrument है जो आपने देखा होगा। ऐसे ही है बीन, जो मतलब क्या होता है बेसिकली जो सपेरे होते हैं वो नाग जो होती हैं, नागों को बुलाने के लिए, उनको अपने वश में करने के लिए बीन का इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक वाद्य यंत्र है जो आपने कई बार जो नाग का खेल दिखाने वाले होते हैं वो बैठ के आराम से बीन बजाते रहते हैं और नाग जो है उसकी धुन पे नाचता रहता है। तो इस टाइप की चीज़ें आपने देखी होंगी। इसके बाद ढोल है, डमरू है। तो ढोल जो शादी वगैरह के जो माहौल होते हैं उसमें ढोल बजाया जाता है। और डमरू जो होता है वो भगवान शिव का एक छोटा सा एक वाद्य यंत्र माना जाता है जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है और भगवान शिव से भी इसको रिलेट किया जाता है। तो जब भगवान शिव तांडव करते हैं तो वो डमरू बजाते हैं। तो ये एक छोटा सा ड्रम है जो एक घंटे के चश्मे जैसा होता है, ठीक है। और भगवान शिव के एक विशेषता मानी जाती है, इससे उसको कनेक्ट किया जाता है। इसके बाद होता है चिमटा। चिमटा, खड़ताल, मंजीरा, ठीक है। तो चिमटा क्या होता है, जब भी, भी जैसे जो ये रात को अपना जगराता वगैरह करवाते हैं या फिर भजन कीर्तन वगैरह होते हैं, तो एक ये इंस्ट्रूमेंट है, Musical instruments है जो बेसिकली इस्तेमाल किया जाता है बजाने के लिए। तो चिमटा जो है वो बेसिकली चिमटे जैसा ही होता है, लेकिन उसके बाहर जो होते हैं ऐसे रिंग से लगे होते हैं। जब ये बजता है तो ये है एक साउंड क्रिएट करता है जो मतलब म्यूजिक के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। एक होता है मंजीरा, तो छोटे छोटे दो हाथों में लेके ऐसे बजाया जाता है। तो मंजीरा जो है एक मतलब धातु का एक मंजीरा होता है जो इसके जब आपस में टकराने से एक बहुत ही सॉफ्ट और मतलब बहुत ही प्यारी ध्वनि यहाँ पे पैदा होती है, जो दिमाग के लिए या कहीं ना कहीं मन को शांत करने के काम आती है। तो ये मंजीरा होता है, आपने I hope जरूर देखा होगा कहीं ना कहीं। ये है हारमोनियम। तो हारमोनियम भी इस्तेमाल किया जाता है। इसको बेसिकली थोड़ा सा कहीं ये मान लो कि भाई चिमटा और मंजीरा जैसी चीज़ों को सीखना नहीं पड़ता, लेकिन कहीं ना कहीं हारमोनियम जैसी चीज़ों को स्पेशली सीखना पड़ता है, ऐसे सामने से हाथ लगा के और तब मतलब उसको प्रेस किया जाता है। तो बटनों के साथ अलग अलग तरीके की ध्वनियाँ इसमें उत्पन्न होती है, ठीक है। तो एक संगीत वाद्य यंत्र है और धोकनी के माध्यम से हवा को बल देने पर धोकनी का उपयोग करके बार बार इसको बजाया जाता है, जिसे कुंजियों पर उंगलियां डालकर खोला जाता है। तो बेसिकली इस तरीके की एक चीज है। एक है घड़ा, ये घड़ा या घड़ा या मटका भी कहते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली इसके ऊपर रबड़ जो होती है, टायर की रबड़ या टीप जो होती है, बेसिकली उस टीप की रबड़, मतलब उसके ऊपर जो टायर के अंदर जो ट्यूब होती है, उस ट्यूब की जो रबड़ होती है बेसिकली उसको इसके मुंह पर बांधा जाता है। और बांधने के बाद बेसिकली इसको मतलब एक पट्टा लिया जाता है, जो मतलब ये लगा लो चाकी वगैरह होती है तो उसका पट्टा होता है, तो उस पट्टे से इसको बजाया जाता है, हाथ पट्टे से। तो ये काफी एक बहुत ही जबरदस्त ये एक साउंड क्रिएट करता है। तो मटका ये भी या घड़ा जो है ये भी क्या है, ये इस्तेमाल होता है, काफी इंपॉर्टेंट एक वाद्य यंत्र है जो Haryana में आपको देखने को मिलेगा। ये एक ऐसा वाद्य यंत्र है जो जनरली कहीं देखने को नहीं मिलता है, ऐसा नहीं है जैसे बाकी हारमोनियम वगैरह है, ये सब चीजें आप कहीं ना कहीं देख सकते हैं। वीणा होगी, हारमोनियम होगी, बांसुरी होगी, ये ऑल ओवर इंडिया या वर्ल्ड के लेवल पे भी ये चीजें मिल सकती हैं। लेकिन घड़ा जो है ये मतलब कह सकते हैं देसी जुगाड़ वाला, तो इस टाइप की जो चीज है ये आपको जनरली देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। तो घड़ा जो है वो इससे रिलेटेड है। इसके बाद होती है सारंगी। तो सारंगी एक धनुष के आकार की होती है, तार वाद्य यंत्र है जिसमें तारों के ऊपर एक छड़ी सी होती है, इस छड़ी के साथ बजाई जाती है और मतलब ये काफी अच्छी साउंड क्रिएट करती है। तो यह है सारंगी। जब सांग वगैरह होते हैं तो उस टाइम पे ये बजाई जाती है, ठीक है। तो वैसे तो इस्तेमाल कई जगह अलग अलग तरीके के जो फंक्शंस वगैरह उसमें इस्तेमाल की जाती है, लेकिन जनरली सांग वगैरह के टाइम पे भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद शंख जो होता है, ये एक मतलब ये मान के चलो कि नेचुरल एक Musical instruments है। बेसिकली ये सबसे पुराना Musical instruments भी माना जाता है, क्योंकि ये मानव द्वारा इस्तेमाल किया गया और प्राकृतिक तौर पर निर्मित मान वाद्य यंत्र है, ठीक है। और किसी काम की शुरुआत से पहले जनरली अच्छे या कई बार लड़ाई वगैरह से आप देखेंगे तो पहले कहते हैं भाई इस काम का शंखनाद कर दिया गया। तो शंखनाद का मतलब है कि भाई जो शंख का मतलब तो शंख हो गया और नाद का मतलब उसकी ध्वनि जो है चारों दिशाओं में फैलाएगी। तो ये सांस के जो रोगी होते हैं उनके लिए भी इसको डॉक्टर बताते हैं कि भाई अगर आप शंख बजाएंगे तो वो आपकी हेल्थ के लिए काफी बेनिफिशियल रहेगा। तो शंख जो है वो एक तरीके का वाद्य यंत्र है, प्राकृतिक है, सबसे पुराना भी है। और जनरली आप महाभारत या रामायण जैसी जो पिछले जो नाटक वगैरह हैं उनको देखेंगे तो उसमें आपको दिखाई देगा कि भाई जो अलग अलग तरीके की लड़ाइयाँ होती है तो लड़ाई से पहले शंख बजाया जाता है। मंदिरों में अभी भी आप देखेंगे बहुत सारे जगह पंडित शंख बजाते हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट एक है और इसकी ध्वनि काफी बीमारियों को दूर करने वाली मानी जाती है। तो अब वो चीजें कहीं ना कहीं काफी इंपॉर्टेंट मानी गई है। तो शंख जो है वो एक इंपॉर्टेंट Musical instruments माना जाता है। इसके बाद है जैसे खड़ताल, तो ये खड़ताल होती है ऐसे हाथ के अंदर, इसके अंदर दो तीन उंगलियां डल जाती है इसके अंदर और उसके बाद ये बजाई जाती है। तो ये खड़ताल होती है, ठीक है। लकड़ी के दो टुकड़े हैं जो आपस में कहीं ना कहीं टकराते हैं और उसके बाद ये जो छल्ले हैं इनकी खनक इसमें पैदा होती है, जिससे कहीं ना कहीं मतलब एक साउंड क्रिएट होता है। इसके बाद शहनाई, शादी वगैरह जो होती है तो शादी वगैरह के टाइम पे शहनाई बजाई जाती है, ठीक है। तो अलग अलग तरीके के जो Haryana में भी कई ऐसे घराने, मेवात में घराना होता था तो वहां पे भी शहनाई वगैरह काफी इंपॉर्टेंट मानी जाती। तो इस टाइप की जो चीजें हैं ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाद्य यंत्र माना जाता है। इसके बाद पारंपरिक संगीतकार की यदि बात करें तो Haryana में संगीत भाट, सांगी, जोगी आदि द्वारा भी किए जाते थे। और बाजे भगत, दयाचंद मायना, ठीक है, जाट मेहर सिंह दैया, लक्ष्मी चंद जैसे कुछ लोकप्रिय शुरुआती दौर पर Haryana के कलाकार रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कलाकार भी रहे हैं। बाकी आपको म्यूजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो अलग अलग तरीके के चीजें भी मिल जाएंगी। अलग अलग इंसान जो हैं उन्होंने संगीत को आगे बढ़ाने में अपना Haryana में काफी योगदान दिया है। रागनी जो प्रदर्शन होता है बेसिकली रागनी कंपटीशन, हालांकि तो अभी थोड़ा सा कम हो गया है, बाकी पुराने टाइम पे रागनी कंपटीशन कराए जाते थे और ठीक ठाक मतलब रागनी गाने वाले अलग अलग तरीके के किस्सों के साथ मतलब इंसानों के इन, इंसानों का इंटरटेनमेंट करते थे। साथ ही एक अपने जो जितना भी Haryana का जो कल्चर है उस सब को उसका बखान किया जाता था। इम्पोर्टेंट जितने भी जो भी मतलब यहाँ पे ये लगा के चलो कि आप अलग अलग तरीके के जो इंसान थे उनके मतलब लाइफ से रिलेटेड रागनियाँ गाई जाती थी। तो ये जो चीज़ें हैं ये सब Haryana के कल्चर से रिलेट करती हैं। अब Haryana में यदि कॉस्ट्यूम्स की बात करें तो Haryana की जो वेशभूषा है, जनरली Haryana में महिलाएं कमीज और दामन पहनती हैं, नीचे पैरों में जुत्ती पहनती हैं और मतलब चुन्नी वाल या मतलब भाई लुगड़ी अलग अलग तरीके से जो सिर पे जो ओढ़ना इस्तेमाल किया जाता है उन सब के लिए इस्तेमाल किया जाता शब्द है। और जो मतलब जो आदमी है वो धोती कुर्ता, ठीक है, जुत्ती, खंडवा, ठीक है, इन सब का इस्तेमाल किया जाता है। खंडवा, साफा, पगड़ी, ये सब जो है ये इस्तेमाल किया जाता है। सिर के ऊपर जो बांधा जाता है उसका इस्तेमाल किया जाता है इन शब्दों का। तो Haryana की वेशभूषा में यदि आदमियों की वेशभूषा की बात करें तो Haryana प्रदेश में पुरुषों का जो पहनावा है तो ये लिखा हुआ है पगड़ी, खंडवा, साफा, पाग, मुर्की, कर्णफूल, बाड़ी। तो आदमी भी वेशभूषा में बेसिकली अलग अलग तरीके की ज्वेलरी का इस्तेमाल करते थे। तो उन सब का इस्तेमाल, तो अंगूठी, हालांकि अंगूठी तो अभी भी पहनते हैं बट जनरली जो बाली वगैरह वो कम लड़के आपको देखने को मिलेंगे। ये लठ है या कामड़ी कह देते हैं, ये हाथ में पहना जाने वाला कड़ा है, ठीक है, ऐसे ही गल में पहना जाने वाला काला डोरा है, और काला डोरा के साथ ताबीज या फिर डमरू कह देते हैं, ढोल भी कह देते हैं। यहाँ पे ढोल के आकार का होता है एक डमरू या ढोल, तो वो भी गले में डाला जाता है। ऐसे ही माला या कंठी भी आदमी पहनते हैं। इसके बाद गमछा, ये कमर पे बांधा जाने वाला गमछा, ठीक है, कुर्ता या कमीज, ठीक है, ये धोती है, धोती कुर्ता, ठीक है। और भाई कहते हैं भाई धोती कुर्ता और खंडवा हमारे दूध दही के खाने का सब राज्य में अलग दिख जाए, यो मानस Haryana का। तो Haryana के जो कल्चर है, Haryana का जो पहनावा, Haryana का जो बोल है, वो अलग से ही कहते हैं ना भाई लाख आदमी भी खड़ा कर दे तो भी एक बार बोलते ही समझ में आ जाएगा Haryana का है। तो ये चीज कहीं ना कहीं, और पहनावा अगर सही देसी कल्चर के हिसाब से पुराने टाइम का अगर पहनावा पहन लेते हैं तो वैसे भी इसको कहीं ना कहीं पहचाना आसान है। तो ये गले में पहना जाता है, हंसली नाम की एक हड्डी होती है, उसको सुरक्षा देने के लिए एक मतलब ज्वेलरी पहनी जाती है जिसको हंसला या हंसली कहा जाता है, ठीक है। और ये नोकदार जुत्ती Haryana में पहनी जाती है। तो इस टाइप की जो चीजें हैं वो Haryana के पुरुषों द्वारा इस्तेमाल की जाती हैं। और महिलाओं द्वारा वैसे तो बहुत सारे टाइप के अलग अलग तरीके की जो ज्वेलरी है वो इस्तेमाल की जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें से हमने कुछ को आपके लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हमने यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा नाम लिखे हुए हैं, आप इसको भी देखना चाहे तो इसको भी देख सकते हैं, लेकिन इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट्स को हमने मतलब अलग अलग तरीके से एक एक को दिखाया गया है, तो उसको भी आप देखना चाहते हैं। जैसे माथे पे पहरा जाता है बोरला या रखड़ी, श्रृंगार पट्टी, चुनड़ी, ठीक है, ये कमीज हो गया, ठीक है, मेनली तो कमीज है, ये दामन है या घाघरा कह देते हैं, ठीक है, और भाई ये जैसे मतलब कमर के ऊपर बांधी जाती है, ठीक है। तो अलग अलग तरीके की जो चीजें हैं, पाजेब वगैरह, तो अलग अलग जो यहाँ पे जो वेशभूषा है, इस वेशभूषा के साथ कहीं ना कहीं जो इम्पोर्टेंट जो ज्वेलरी है उसको हमने अगली स्लाइड्स में रखा हुआ है ताकि आप उसको देख के थोड़ा सा अंदाजा लगा सकें, ठीक है। तो traditional Jewelry की अगर बात करें महिलाओं द्वारा तो माथे पे पहना जाता है टिक्का, शहर और बोरला। जो मेन इंपॉर्टेंट हम उनकी बातें करेंगे तो टिक्का, शहर और बोरला जो है वे है महिलाओं द्वारा पहना जाता है। टिक्का तो बेसिकली एक रुपये जैसा होता है, ऐसा टिक्का सा, और बोरला होता है एक बोल सी होती है वो, और शहर होती है ऐसे मतलब जो बोरला होता है उसके साइड से चेन सी लगी होती है। आप देखेंगे तो ये तो है टिक्का, ठीक है, ये है बोरला और ये है शहर। तो ये जो है इसको आप देख के थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हैं तो किस टाइप से ये है टिक्का, ये है बोरला। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो शब्द हैं, एक है बोरडा, बोरडा दामन होता है, ठीक है, दामन को भी मतलब बोरडा कहते हैं। तो यहाँ पे बोरडा और बोरला में थोड़ा सा फर्क है, इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान रखना जरूरी है। नाक की अगर बात करें तो नाक में पहनी जाती है नाथ, पुरली, कोका, बाली, लौंग, ठीक है। तो ये तो होगी बाली, ठीक है, ये है पुरली। और कोका वैसे एक मतलब जैसे इतना सा थोड़ा सा ये मान के चलो थोड़ा सा मोटा सा एक मतलब सोने का, या जनरली तो सोने का पहना जाता है, तो उसको पहन के और मतलब नाक के अंदर डाला जाता है, तो वो थोड़ा सा मतलब आगे से थोड़ा मोटा होता है तो उसको कोका कहते हैं, ठीक है। और लौंग होती है जैसी खाने वाली लौंग होती है, कई बार ऐसे पहेलियां कह देते हैं भाई ये बताओ कि ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको खाया भी जा सकता है पहना भी जा सकता है, तो वो लौंग होती है। लौंग मतलब देखने में भी लौंग जैसी होती है और नाक में पहनी जाती है। इसके बाद ये है नाथ, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये नाक में पहने जाने वाले। नाथ जो है ये कान तक जाती है और एक तरफ से नाक और एक तरफ से जहाँ पे नाक बंधवाया होता है उसके अंदर डाल के और कान तक इसको पहुंचाया जाता है। तो ये नाथ, पुरली, कोका, बाली, लौंग ये सब नाक में पहने जाने वाले अलग अलग तरीके के आभूषण हैं। इसके बाद कानों में अगर बात करें तो झुमकी, कुंडल, बूजनी। तो झुमकी मतलब बेसिकली भाई ये झुमकी है जैसे, तो कानों में पहनी जाती है झुमकी। ऐसे ही थोड़े बड़े होते हैं कुंडल, और बूजनी जैसे ये ये फोटो में दादी जी पहने हुए हैं, ये हैं बेसिकली बूजनी। तो पुराने टाइम पे जो महिला थी वे बूजनी पहनती थी, और ये बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट है, झुमकी, कुंडल और बूजनी, ये कानों में पहने जाने वाले आभूषण हैं। इसके बाद अगर गले की बात करें तो हंसला, हंसला या हंसली, वो छोटा होता तो हंसली कहते हैं, थोड़ा बड़ा होता तो जैसे हंसला है, तो हंसली नाम की हड्डी होती है, उस हड्डी को सुरक्षा देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पंचमोहरा, जैसे पांच मोहर होती हैं, उस मोहर का बनाया जाता है पंचमोहरा।
मटरमाला, तो ये मटरमाला है भाई, ठीक है, तो ये हसड़ा है, ये मटरमाला है। ऐसी होती है गलश्री, बिल्कुल गले को चिपक जाती है, इसीलिए कहते हैं गलश्री। और कंठी होती है, जो मटरमाला है इसके अंदर अगर ऐसा रुपया सा डाल दिया जाए तो इसको कंठी कह देते हैं। तो ये अलग अलग तरीके के जो आभूषण है ये देखने को मिलते हैं। इससे अगली स्लाइड में आप देखेंगे कि इनके फोटोज कुछ मिल जाएंगे। तो ये है कंठी, ठीक है, ये है गलश्री और ये है झालरा। एक और होता है झालरा, झालरा भी जो होता है वो गले में पहना जाता है, बारह मोहर होती है उसके अंदर, रुपए से होते हैं, तो इनकी वजह से इसको ऐसे मतलब मोरा भी, मोर की वजह से मोहरा भी कहते हैं, या बारह मोहर का झालरा भी कहा जाता है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट एक आभूषण है। इसके बाद होती है तागड़ी, ठीक है, तो कमर के ऊपर तागड़ी बांधी जाती है, तो ये तागड़ी इंपॉर्टेंट, तागड़ी और नाड़ा जो होते हैं वे कमर पे बनते हैं। तो इस टाइप की जो चीजें हैं ये भी एक तरीके का आभूषण है। इसके बाद हथ फूल और बाजूबंद, तो हथ फूल जैसे हाथ के अंदर पहना जाता है, वैसे हाथों में चूड़ियां, कंगन, ये सब तो नॉर्मल है। जैसे मतलब आपको थोड़ा सा एक ऐसी चीज हो जो बाई चांस कई बार ना पता चले, अंगूठी वगैरह, तो ये चीजें हमने नहीं रखी हैं, ताकि इतनी बातें तो आप जनरली वैसे भी जानते होंगे। ये है बाजूबंद जो हाथों पे यहाँ पे पहनी जाती है, बाजूबंद, ठीक है। तो बेसिकली बाजूबंद जो है वो हाथ के ऊपर पहनी जाती है, वो बेसिकली बाजूबंद कहलाती है। ऐसी होती है पैरों में, तो कड़ी होती है पैरों के अंदर, ठीक है, ये कड़ी है। ऐसे ही ताती पाती होती है, तो ताती पाती का फोटो कोई मिला नहीं, बेसिकली जो ताती पाती है वो मतलब जो आपने पीछे फोटो देखा था उसमें मिल जाएंगी। छह होते हैं दामन के नीचे, छह तरीके के पैरों में अलग अलग आभूषण पहने जाते हैं। उनमें इंपॉर्टेंट जो है ऐसे होता है छैल कड़ा, ठीक है, अंदर से खोखला होता है और ऐसा माना जाता है पैर की जो मतलब हड्डी होती है उसको काफी ताकत प्रदान करता है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट एक तरीके का आभूषण माना जाता है। इसके बाद अगर पैरों की बात करें तो चुटकी, चुटकी या फिर इसको बिछुआ भी कह देते हैं, चुटकी, बिछुआ या पायल जो होती है, तो ये पायल है और ये बिछुए या फिर अगर ये मतलब ये घुंघरूओं के साथ ना हो तो इसको चुटकी कहा जाता है, चुटकी चार्ली भी कह देते हैं। तो ये जो है ये इंपॉर्टेंट आभूषण हैं और कहीं ना कहीं संगीत वगैरह से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। तो ये था इस टॉपिक का होल एनालिसिस। आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। HCS prelims test series को लें ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को और अच्छे से बरकरार रख सकें। और ऑल द बेस्ट आपके HCS exam के लिए। Thank you so much.